नमस्कार, sdf news में आपका स्वागत है। मैं हूं रवि और आज इस खास कार्यक्रम खास मुलाकात में हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं मिस्टर अरुण पांडे। इनसे बातचीत करेंगे। अरुण जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
धन्यवाद कि आपने आकर के हमको अपना कीमती समय दिया, इसलिए आपके चैनल को मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।
अरुण जी, जब किसी इंसान को अपने जीवन में सफल होना हो तो काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है, यह सबको पता है। मुकाम यूं ही हासिल नहीं होता। आपने भी जब इसकी शुरुआत की होगी तो आपके सामने भी काफ़ी समस्याएं आई होंगी। सबसे पहले तो आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि आप सिक्योरिटी यानी कि सुरक्षा से जुड़ा हुआ है आपका बिजनेस है, ब्राइट बॉन्ड सिक्योरिटी सर्विसेज आप चलाते हैं। आपके मन में ये कैसे ख्याल आया कि इस सेक्टर में मुझे आना चाहिए?
पहले तो रवि जी, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि जब हम लोगों ने उस समय सिक्योरिटी का ये स्टार्ट किया, जब इसकी डिमांड बहुत कम हुआ करती थी और बहुत सारे लोगों ने ये बोलना चालू कि यार आप पढ़ लिख करके ये किस तरह के इस तरह का सेक्टर में आ गए, इसका क्या आगे फ्यूचर होगा। बहुत सारे इनकी बहुत सारे लोगों के बीच में ऐसा सवाल था। आ, लेकिन मन में ये था कि नहीं, इस सेक्टर को हम लोग आगे जाएंगे और इस बिजनेस को लोग बड़ा दूसरे तरीके से लेते थे। लेकिन हम लोगों ने इसको स्टार्ट किया, धीरे धीरे लोगों का रिस्पांस मिला और आप जानते हैं कि बिहार जैसे जगह पर बिजनेस करना और इस सेक्टर को आगे ले जाना या किसी भी व्यापारियों के लिए बहुत कठिन समय रहता है। उसमें हम लोगों ने मेहनत करके अपने कंपनी को, अपने काम को लोगों तक पहुंचाया। बहुत सारे बेरोज़गार लड़कों को, बेरोज़गारों को हम लोगों ने रोज़गार दिया और बस ऐसे ही कारोबार चलता रहा, काम बढ़ते गया, लोगों का रिस्पांस मिलते गया और आज आपके सामने है सारी चीज़ें।
ब्राइट बॉन्ड सिक्योरिटी सर्विसेज ये आपकी संस्था है, इसकी कब आपने शुरुआत की थी? और जब जाहिर सी बात है कि जब अब काम आपका आगे बढ़ गया है तो बहुत सारे आपको मदद करने वाले लोग मिलते होंगे, लब लेकिन जब आप इस कंपनी की स्थापना कर रहे थे, जब इसकी शुरुआत की थी तो उस समय तो आपको बहुत सारी चीज़ों का अनुभव नहीं रहा होगा, उस समय तो काफ़ी कठिनाइयाँ हुआ होंगी, कैसे आपने इसको किया?
जी बिल्कुल। अचानक हमारा एक ऐसा अनुभव रहा रवि जी कि एक किसी काम के सिलसिले में हम पटना से बाहर जाना हुआ था और वहाँ पे हम लोगों ने देखा कि ये एक सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, तो ये किसी कंपनी के एक हिस्सा हैं, कंपनी के थ्रू ये इनका काम चल रहा है। तो मुझे इसके बारे में बड़ा जानने का इच्छा हुआ और उसके बाद हम लोगों ने उसका, हमने एक एक्सरसाइज किया उसके ऊपर, सोचा समझा। उसके बाद आकर के हमने देखा कि ये तो रोज़गार देने का एक बहुत अच्छा सेक्टर है और इसमें मेहनत करके बिहार के बहुत से युवाओं को हम लोग इससे जोड़ सकते हैं और एक रोज़गार उत्पन्न करने का बहुत अच्छा संस्था बनेगा आगे जा कर के। तो वो एक तो वो एक मेरा था कि हम इस कोई ऐसा बिजनेस करें जिसमें व्यापार के साथ साथ और लोगों को रोज़गार भी मिले। और आज हम अपने इस आपको बताते हुए खुशी होगा कि हम कम से कम दो से तीन हज़ार लोगों को अपने कंपनी में रोज़गार अभी तक दिया है। और भविष्य में और भी हम लोगों ने एक बहुत अच्छा प्लानिंग करके बिहार, अभी हम लोग बिहार, यूपी, झारखंड, पश्चिम बंगाल, नोएडा, बहुत सारे जगह पे हमारी कंपनी का काम बहुत तेज़ी रफ्तार से काम चल रहा है। और भविष्य में और भी हम लोग का इसको और आगे पूरे इंडिया में और भी बहुत सारे स्टेट में काम करने का योजना चल रहा है। इवन हम लोगों ने काम शुरू भी कर दिया है। और आपके जैसे लोग, आपके शुभचिंतक मिलते गए, काम मिलते गया, कंपनी का एक अच्छा रिस्पांस भी मिलते गया, काम करने के हमारे जो लोग हमारे साथ जुड़ते गए उनका रिस्पांस अच्छा मिला, उसके बाद ऐसे ही काम बढ़ते गया।
कितने साल पहले आपने इसकी शुरुआत की और आपके साथ जो शुरुआती दौर में लोग जुड़े उनका क्या रिस्पॉन्स था और उनका क्या सहयोग था, ये भी जानना जरूरी है।
हम लोगों ने ये काम दो हज़ार सात में स्टार्ट किया था। हाँ, पंद्रह साल के ये हम लोग का कंपनी का गठन हो गया, पंद्रह साल लगभग हो गया। तो पंद्रह साल में जब हम लोगों ने ये काम शुरू किया था तो हमारे घर के भी जो लोग थे वो हमको बोलते थे कि यार आप इतने पढ़ लिख करके आपको जॉब कर लेना चाहिए, कहीं जॉब में जाना चाहिए। तो शुरू से हमारा रुझान नौकरी के तरफ ना हो करके व्यापार के तरफ ज़्यादा ही रुझान था। तो उस समय हमारे कुछ मित्र भी थे या हमारे कुछ शुभचिंतक भी थे, बोलते थे कि यार, क्योंकि हम मध्यम परिवार से आते थे तो लोग बोलते थे कि अभी तो फ़िलहाल तुम कुछ नौकरी कर लो, तुम अपने घर परिवार चलाने के लिए तुमको अभी नौकरी की ज़रूरत है। हमने यार नहीं, हमको वैसा काम करना है कि हम अपना काम हो और लोगों को नौकरी भी दें। तो उसमें बहुत सारे लोगों का नेगेटिव पॉइंट्स भी था, कुछ लोग पॉजिटिव भी हुए, लेकिन मन में जो था उसको हम करते गए और फिर काम बढ़ता गया। और जो लोग उस समय हमारे साथ जुड़े, आज भी हमारे साथ हैं, उनका हम आज भी बहुत धन्यवाद देते हैं और यही है।
अरुण जी, जहाँ तक मुझे जानकारी है कि आपके पिताजी भी सेना में थे, और सेना में जो लोग होते हैं उनके बारे में कहा जाता है कि वो नियम कानून के प्रति काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं और वो उनका जो नियम कानून जो उनके नौकरी के दौरान तो चलता ही है, वो घर में भी उनका नियम कानून कुछ ऐसा ही स्ट्रिक्ट चलता है। आप लोगों के साथ भी ऐसा रहा होगा, पिताजी से क्या कुछ अनुभव मिला?
बिल्कुल। हमें बाबूजी मेरे आर्मी में थे और ज़ाहिर सी बात है कि आर्मी में थे तो बहुत स्ट्रिक्ट थे। तो उनका जो काम करने का क्षमता था या आ, या कहिए कि उनका जो एक व्यवस्थित लाइफ था, व्यस्त लाइफ था, और उन चीज़ों को हमने सीखा कि सबसे बड़ा समय की पाबंदी का जो उन्होंने उनका जो ये था, समय का पाबंदी से ही उन्होंने सब काम किया, उस चीज़ को हम लोगों ने अपने अंदर लाया। और हम तीन भाई हैं, तीनों भाई हम लोग उनके अनुभव का, उनके समय का जो पाबंद पाबंद था उसको हम लोगों ने सीखा। और ज़ाहिर सी बात है कि उनके इन सारी चीज़ों को हम अपने जीवन में उतारे। और आज भी हमारे बाबूजी पचहत्तर साल के हो गए, आज भी उनका अनुभव कहीं ना कहीं हमको काम आता है और उनका आशीर्वाद, अनुभव सब मिल कर के ये होता गया।
आप लोगों ने जब इसकी शुरुआत की तो बिहार में आपने कहा कि इसका बहुत ज़्यादा क्रेज उस समय नहीं था, लेकिन धीरे धीरे इसका क्रेज बढ़ने लगा और इसकी डिमांड भी काफ़ी बढ़ने लगी। तो कितना आप लोगों को सहयोग मिला लोगों का और किस तरीके से आप लोगों ने इसको डेवलप किया बिहार में?
बिहार में हम बता दें रवि जी कि उस समय सिर्फ सुरक्षा के नाम पे लोग इसको चौकीदार बोलते थे। तो चौकीदार कहीं कहीं बड़े बड़े कंपनियों में दो चार लोग चौकीदार के रूप में रख लेते थे, जिनके पास प्रॉपर यूनिफॉर्म नहीं होता था, और ऐसे ही काम करते थे, गेट पे डंडा लेके खड़े रहते थे, कोई लोग आए गए उनसे पूछना, उसके बाद करना। हम लोगों ने इसमें प्रोफेशनलिज्म लाया। जो चौकीदार नाम था, चौकीदार को हम लोगों ने सिक्योरिटी गार्ड के रूप में बदला और वो प्रोफेशनलिज्म था। उसमें हम लोगों ने एक मापदंड रखा कि हम लोग इस तरीके के सिक्योरिटी गार्ड्स को रखेंगे, पढ़ा लिखा, बहुत बढ़िया वर्दी में हो, बहुत तरीके से, शालीन तरीके से कोई भी जो हमारे विजिटर्स आए उनको उनसे बात करे, और ये सब चीज़ था। दूसरा चीज़ की गवर्नमेंट सेक्टर में भी आ, कुछ ऐसी जगह पे जहाँ चौकीदार थे उनको हटा के बहुत सारे टेंडर्स निकलने लगे जिसमें हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया। गवर्नमेंट सेक्टर में भी हमारी इनोवेशन बढ़ती गई। तो सिक्योरिटी गार्ड्स का महत्व बढ़ने लगा बढ़ने लगा और आने वाले समय में तो अभी तो हम लोग ये बोल रहे हैं कि जितने भी पूरे भारत वर्ष में, आपके जानकारी के लिए हम रवि जी बता दें कि पूरे भारतवर्ष में सेना, अर्धसैनिक बल, Bihar police, UP police, Madhya Pradesh police, बहुत तरह की सेने, सेना है, उनसे तीन गुना ज़्यादा पूरे भारतवर्ष में भारतवर्ष में सुरक्षा प्रहरी काम कर रहे हैं विभिन्न सुरक्षा एजेंसियों के थ्रू। तो ये एक बहुत बड़ा रोज़गार देने का सेक्टर है और क्योंकि अभी जो हमारे देश की माननीय प्रधानमंत्री हैं, इस सेक्टर को बहुत बढ़ावा दिया है, बहुत तरह की इसमें सुविधाएँ दी हैं, व्यापार करने में हम लोग को बहुत सुविधाएँ दी गई हैं सरकार के तरफ से। और भविष्य में हम लोग चाहते हैं कि सरकार बिहार हो, बिहार सरकार हो, यूपी उत्तर प्रदेश सरकार हो या भारतवर्ष के जितने भी राज्य सरकारें हैं, उनसे हम लोग मदद की अपेक्षा रखते हैं कि हम लोग को और बहुत सारी सुविधाएँ उनसे मिल जाए ताकि हम लोग को रोज़गार पैदा करने में, व्यापार बढ़ाने में मदद मिल सके।
क्या लगता है कि मैंने सरकारी स्तर पर एक बढ़िया माहौल मिला जिससे इस बिजनेस को और बढ़ाया जा सके? बढ़िया।
डेफिनेटली बहुत हम लोग को मिला, रोज़गार बढ़ाने में सरकार का बहुत सहयोग रहा। और यहाँ तक कि क्योंकि हमारा जो सेक्टर है वो गृह विभाग, गृह मंत्रालय के अंदर आता है, तो गृह मंत्रालय के कंट्रोलिंग अथॉरिटी हो या जो भी लोग हैं, हम लोग जब भी उनसे अपॉइंटमेंट मांगे अपने काम के बात करने के लिए, तो उन्होंने समय भी दिया और हम लोग को सहयोग भी किया। तो ये बहुत एक अच्छा अनुभव रहता है सरकार के साथ बैठ के काम करने में और उम्मीद है कि आगे ऐसा उन लोगों का सहयोग मिलता रहेगा।
अरुण जी, जहाँ तक मुझे जानकारी है कि काफ़ी संघर्ष के बाद आपने अपने बिजनेस को काफ़ी आगे बढ़ाया और बिहार से शुरुआत करके आप इसको बिहार के बाहर भी ले गए, तो काफ़ी व्यस्ततम शेड्यूल रहता होगा, आप लोगों को अक्सर बाहर भी जाना पड़ता होगा और सर्विस को लेकर के कभी-कभी सवाल भी खड़े होते होंगे, तो किस तरीके से आप लोग इन चीज़ों को निपटते हैं?
जी बिल्कुल। बहुत ही एक खट्टा मीठा अनुभव रहता है। अनुभव ये है कि रवि जी आपको बता दें कि ये हमारा जो सेक्टर है ये आ, हमेशा आप सुनते होंगे पहले गांव घर में जो चौकीदार घूमते थे रात को, तो वो चिल्लाते थे जागते रहो जागते रहो। जागते रहने का मतलब कि सिक्योरिटी मतलब साव मतलब कि चौकन्ना रहने का व्यापार है। तो इसमें क्या होता है कि कभी-कभी दुर्घटनाएं, किसी तरह की मिसहैपनिंग की सूचनाएं मिलती हैं कि वहाँ इस तरह की घटना घट गई, तो उसमें कितने प्रॉम्प्टनेस होती है, आप कितना प्रॉम्प्टनेस कर पाते हैं, कितने आपके सुरक्षाकर्मी उसको तरीके से लेते हैं, और घटना घटने के बाद हमारी सिक्योरिटी एजेंसी कितने उसको सीरियसली लेकर के उस काम को निपटाना, पुलिस से लाइजन करके, उससे मिल करके सारे चीज़ को सॉल्व करना, ये बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। और हम लोग बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेवारियों को निभाए हैं। प्रॉब्लम आते रहती हैं, सॉल्यूशन निकलते रहता है, क्योंकि एक अनुभव भी हम लोग का ये है कि वो काम करता है और एक विश्वास भी है सरकार को, राज्य सरकार को, कॉरपोरेट कंपनियों को, बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ हम लोग जुड़े हुए हैं, बहुत दिनों से उनके साथ हमारा व्यापार है, तो उनका हम पे विश्वास है। वो समझ चुके हैं हम लोगों को कि नहीं, इस सिक्योरिटी एजेंसी से सिक्योरिटी लेने पे हम लोग को बेहतर सर्विसेज मिलेगी।
इसका कहने का मतलब है कि इसका एक व्यापक अब असर है और व्यापक तौर पर अब इसकी एक डिमांड भी है और यही कारण है कि एक बेहतर माहौल में आप लोगों को काम करने में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपको हम बता दें कि पहले आप समय बैंकिंग सेक्टर हो तो पहले क्या था कि बैंक का कैश, एटीएम में सिक्योरिटी, बैंक का सुरक्षा, ये सिर्फ राज्य सरकार के जिम्मे रहती थी। अब तो आप कभी आप जाके देखें कि हर एक जगह आपको निजी सुरक्षा एजेंसी के गार्ड मिलेंगे। आप मेट्रो में जाएं वहाँ निजी सुरक्षा एजेंसी के गार्ड मिलेंगे। आप आ, आ, बहुत सारे राज्यों में तो अब ट्रैफिक कंट्रोल सिक्योर निजी सुरक्षा एजेंसी कर रही है। तो हम लोग का सरकार को बहुत सहयोग कर रहे हैं और बहुत सारे सरकारी संस्थानों में जहाँ सुरक्षा पहले राज्य सरकार की पुलिसिंग थी, अब वहाँ निजी सुरक्षा एजेंसी को विश्वास पे दिया गया है और बेखूबी हम लोग बहुत बेहतर तरीके से इसको निभा रहे हैं और कर रहे हैं, जिसका हम लोग को रिस्पांस भी मिल रहा है।
वर्तमान में कैसा माहौल देखते हैं आप इस सेक्टर को लेकर?
माहौल बहुत अच्छा है। बहुत सारे पढ़े लिखे रोजगार बेरोजगार नवयुवक हमारे साथ, हमारी कंपनियों के साथ जुड़ रहे हैं, उनको भी इस कंपनी में बेहतर अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। हमारे यहाँ सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं, सिक्योरिटी सुपरवाइजर ऐसा है रवि जी, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि हम लोग के यहाँ जो सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं वो सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड्स ही नहीं रहते हैं, उनका एक प्रमोशन भी होता है, सुपरवाइजर, फील्ड ऑफिसर, सिक्योरिटी, मतलब कि उनका एक
कार्य एक्सपीरियंस के आधार पर आप लोग उनका पोस्ट भी जनरेट करते हैं।
बिल्कुल। अभी हमारे यहाँ तो मैं आपको हम बता दें कि हमारे एक सिक्योरिटी गार्ड ब्रांच मैनेजर तक गया है प्रमोशन होकर के। ये बहुत खुशी होता है कि हमारे यहाँ जो सिक्योरिटी गार्ड्स सुपरवाइजर में काम करते हैं और कंपनी उनकी प्रतिभा को पहचानती है, प्रतिभा के अनुसार उनका प्रमोशन करती है, प्रोन्नति करती है और ये बहुत अच्छा माहौल बन रहा है, सरकार का भी सहयोग मिल रहा है और भविष्य में सबसे बड़ी ये सेक्टर है जो रोज़गार देती है। और हम अभी भी आप इसका सर्वे कर लें आप अपने स्तर से, क्योंकि आप लोग तो ग्राउंड लेवल पे, ग्राउंड रूट पे आप लोग काम करते हैं, तो सबसे बड़ी ये सिक्योरिटी सेक्टर है, सारे इंडस्ट्री से ज़्यादा रोज़गार पैदा करती है।
संघर्ष भरा जीवन रहा, इस एम्पायर को खड़ा करने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा।
जी बिल्कुल। आ, हम लोग एक बहुत नीचे से काम शुरू किया था, दो तीन सुरक्षा प्रहरियों के साथ काम शुरू किया था। कहीं काम के लिए हम लोग जाते थे तो बहुत निगेटिव लोग सोचते थे, ये क्या है, कैसे होगा। आ, हम लोग बहुत नीचे से स्टार्ट करके और आज हम लोग अपने मेहनत करके हमारे कंपनी के जो और भी लोग हैं हमारे साथ जो जुड़े शुरू से मेहनत करते करते और यहाँ तक हम लोग कंपनी को लाए हैं। भविष्य में और भी बहुत सारी अचीवमेंट करनी है कंपनी को और, और मेहनत जारी है और भी आगे हम लोग कुछ करेंगे।
बिल्कुल, हमारी भी यही कोशिश है कि आप और तरक्की करें। लेकिन अरुण जी, एक बात और है कि आज भी बहुत बेरोज़गारी है और बहुत सारे युवा हैं जो रोज़गार की तलाश में हैं और कुछ लोग हैं जिनके सामने दूर दूर तक अंधेरा है, उनके सामने ये समझ में नहीं आता है कि क्या शुरू करें, कैसे शुरू करें, क्या इसका परिणाम होगा, क्या इसका अंजाम होगा। उनके सामने बहुत सारी दिक्कत है। जाहिर तौर पर आप युवाओं के लिए एक प्रेरणा का स्रोत हैं। आप क्या कहेंगे वैसे युवा के लिए जो अपने खुद को हताश और निराश समझ?
आज के युवाओं को ये बताना चाहते हैं कि आप केवल ये मत सोच के चलिए कि हम पढ़ लिख करके आ, कहीं नौकरी पा लें या नौक आप सृजन करता हैं, आप नया रोज़गार पैदा करने के आप में बहुत सारी क्षमता है और हमारे देश में खास करके बिहार के युवाओं के अंदर इतनी प्रतिभा छुपी हुई है रवि जी कि वो अगर चाहें तो बड़े से बड़े मुकाम को हासिल कर सकते हैं। और हम यही संदेश देना चाहते हैं युवाओं को कि आप रोज़गार पैदा करने के लिए, रोज़गार सृजन करने के लिए बहुत सारी ऐसी व्यापार हैं, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप कर सकते हैं। व्यापार के अलावा आप नौकरी या किसी बड़े बड़े कॉरपोरेट से, सेक्टर में हमारे यहाँ भी देखते हैं कि बिहार से बहुत दूर दराज के लड़के, बहुत दूर दराज गाँव के लड़के आकर के हमारे यहाँ नौकरी करते हैं और बहुत आगे तक गए हैं। हमारे कंपनी में बहुत आगे तक उनका प्रमोशन हुआ है। कभी कभी उनसे मिलना होता है, बहुत देख करके खुशी होता है। तो रोज़गार, बेरोज़गारी, ये जो चीज़ें हैं, ये पुरानी बातें हो गई। अब ये लोग युवा अब समझ रहे हैं कि हमको कैसे आगे बढ़ना है, कैसे रोज़गार।
जोश, जुनून और धैर्य की ज़रूरत है आगे बढ़ने की।
बिल्कुल, इसमें कोई दो मत नहीं है। अगर आप में धैर्य नहीं है, जुनून नहीं है कुछ काम करने के लिए, आप कभी आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
अरुण जी, आपकी शादी हो गई है?
जी बिल्कुल। <laughs> जी, दो बच्चे हैं, एक एक का नाम आशुतोष है और एक का नाम अस्मित है।
बच्चे भी हैं? अरुण जी, हमने ये निजी सवाल इसलिए आपसे पूछा क्योंकि जिस तरह का आपका सेक्टर है, आप लोगों को हमेशा घर से बाहर रहना होता है होगा, घर पर आप लोग बहुत कम समय देते होंगे, तो बीवी के साथ नोक-झोंक भी तो होती हो,
ज़ाहिर सी बात है, बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, बाहर भी और अंदर भी। मतलब कि ये तो उनका हमेशा कंप्लेन रहता है घर के लोगों का, चाहे पत्नी हो चाहे बच्चे हों, कि आप हमेशा काम के सिलसिले में बाहर रहना और हम लोग के पास कम समय देना। आ, तो किसी तरह मना लेते हैं, पटा लेते हैं, कहिए तो <laughs> मना बिल्कुल सहयोग मिलता है।
सहयोग मिलता है।
और हमको, मैं आपको बता दूं कि हमारी धर्मपत्नी जी हमारे काम को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ बुरे से बुरे वक्त, अच्छे से अच्छे वक्त में हमारा साथ दिया है, हमारे साथ खड़ी रही हैं और उनका सहयोग हमेशा मिलता रहा है।
बिल्कुल, एक्चुअली में ये सवाल इसलिए हमारे मन में आया क्योंकि हमारे सेक्टर में भी यही है, अक्सर हम लोग घर से बाहर रहते हैं तो बीवी के साथ नोक-झोंक, लेकिन उन लोगों का सहयोग है क्योंकि कहा जाता है कि भाई पत्नियों का जो होता है, बीवियों का जो होता है, इंसान की तरक्की में बहुत बड़ा रोल होता है, बहुत बड़ा हाथ होता है।
जी बिल्कुल।
तो जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं उन लोगों का सहयोग हम लोगों को मिलता रहा कि हम लोग उसमें ये करते रहे। अब अंतिम सवाल आपसे करेंगे अरुण जी कि आपने तो काफ़ी संघर्ष किया, एक एम्पायर को खड़ा किया, और अब कैसा आप फील करते हैं? क्योंकि आज से पंद्रह साल पहले आपके अंदर जो फीलिंग होगी और पंद्रह साल के बाद बदलाव तो ज़रूर हुए हैं।
जी, बहुत अच्छा लगता है रवि जी, पुराने समय को याद करके। आ, समय वो भी बुरा नहीं था, आ, बस एक जुनून था काम करने का। और जाहिर सी बात है कि जब किसी लक्ष्य को आप पाते हैं तो एक अच्छा अनुभव होता है और वो अनुभव बहुत अच्छा है। भविष्य में और भी हम लोगों को आगे जाना है, हमारी कंपनी को और बहुत सारे टारगेट अचीव करने हैं, तो ये संघर्ष कभी ख़त्म नहीं होता है, संघर्ष चलता रहता है और चलता रहेगा।
बिल्कुल, हमारी भी शुभकामनाएं हैं। और आप मिल रहे थे इस खास मुलाकात में मिस्टर अरुण पांडे से। अरुण पांडे से मिलवाने का उद्देश्य यही था कि संघर्ष इन्होंने काफ़ी किया है और एक अंपायर खड़ा किया, और आज जो कल तक खुद रोजगार की तलाश में भटकते थे, आज इन्होंने एक एम्पायर खड़ा किया और लगभग तीन हज़ार से ज़्यादा लोगों को इन्होंने रोज़गार भी दिया है। तो निश्चित तौर पर ऐसे लोग जो हैं वो समाज के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं और इन युवाओं के लिए भी जो रोज़गार के अभाव में हताशा और निराशा की ओर जा रहे हैं, ऐसे युवाओं के लिए भी इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि बेरोज़गारी कोई समस्या नहीं है, अपने अंदर धैर्य रखिए, अपने आप को आगे बढ़ाइए, कुछ करने का जुनून रखिए, सफलता आपको निश्चित तौर पर मिलेगी। आपको ऐसे ही खास मुलाकात में किसी और शख्सियत से अगली बार मुलाकात कराएंगे और उनके अनुभव को आपके साथ साझा करेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए SDF NEWS। नमस्कार।